आज का kitchen tips बहुत ही useful है, जो हमारे घर के और किचन के कामों को आसान करेगा। तो हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा चैनल में स्वागत है। तो मैं वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मेरी पहले tips है यहाँ पर अंगूर को लेकर है। तो देखिए अभी मार्केट में अंगूर है जो काफ़ी मात्रा में आने लग गया है। हम अंगूर लाते हैं, उसके बाद एक से दो दिन में अंगूर है जो ख़राब होने लगता है। ख़ास करके अंगूर है जो बहुत जल्दी गलने लगता है। तो आप इसको कैसे स्टोर करके रख सकते हैं ताकि जो अंगूर है जो बिल्कुल ये पंद्रह से बीस दिन तो बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। तो हमें क्या करना है, पहले अंगूर को अच्छी तरीके से पानी से हमें धो लेना है और उसके बाद हमें इस तरीके से क्या करना है, इसका जो डंठल से हमें अंगूर को अच्छी तरीके से इस तरीके से तोड़ लेना है। तो आप जितना स्टोर करना चाहते हैं इस तरीके से तोड़ लीजिए। उसके बाद हमें लेना है एक कॉटन का कपड़ा और इस तरीके से हम इसको फैला देंगे। उसके बाद हम अंगूर को इसके ऊपर डाल देंगे और जो भी पानी है उसको हम अच्छी तरीके से पहले कपड़े से हम पोंछ लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। और यहाँ पे देखिए हम पोंछ लिए हैं। उसके बाद हम कोई बर्तन में अंगूर को हम निकाल लेते हैं। उसके बाद हमें लेना है एक सूखा हुआ कंटेनर जो साफ़ सुथरा होना चाहिए। उसके बाद हमें लेना है टिश्यू पेपर। तो टिश्यू पेपर को हमें इस तरीके से कंटेनर के अंदर डाल देना है। उसके बाद हम अंगूर को डाल देंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर से भी टिश्यू पेपर डाल सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं। और उसके बाद आप इसको लीड को लगा दीजिए। अब इसको आप फ्रिज में रख दीजिए। तो ये जो अंगूर है जो पंद्रह से बीस दिन तो बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरा अगला tips यहाँ पर पत्ता गोभी को लेकर है। तो देखिए जब भी हम पत्ता गोभी को लाते हैं और उसके बाद हम जब रखते हैं तो पत्ता गोभी क्या होता है, ये सूखने लगता है और इसमें पीला पीला सापन होने लगता है। तो आप इसको कैसे स्टोर कर सकते हैं, जो आपके पत्ता गोभी हैं जो एक से डेढ़ महीने तो आराम से रह जाएंगे, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो आप क्या कीजिए, पहले इसका डंठल को इस तरीके से काट कर निकाल दीजिए और बीच वाला जो पार्ट है उसको भी हम इस तरीके से निकाल देना है। जो भी यहाँ पर है उसको हम इस तरीके से निकाल देंगे। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने एक लिए है टिश्यू पेपर और टिश्यू पेपर को हमें इस तरीके से फोल्ड कर देना है और इसके अंदर डालकर हमें क्या करना है, इस तरीके से पानी डाल देना है और इस तरीके से इसको हम गीला करके और इसको हम फ्रिज में रख सकते हैं। तो एक से तो डेढ़ महीने आराम से रख सकते हैं। अगर आपके पास फ्रिज नहीं तो आप क्या कीजिए, इसके ऊपर से पोलोथीन लगा लीजिए और उसके बाद आप रखिएगा तो आपका जो पत्ता गोभी है जो बिल्कुल ये ख़राब नहीं होगा। मेरा अगला tips है यहाँ पर टूथब्रश को लेकर है। तो देखिए हमने एक पुराना टूथब्रश लिए हैं और इसे हमें कैंडल से जलाकर इस तरीके से हमने इसको मोड़ लिया है। तो हमें क्या करना है, लेना है मिक्सी। तो मिक्सी देखिए जब भी हम कुछ पीसते हैं तो देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है और इसको साफ़ करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पे देखिए साइड में भी इस तरीके से गंदा हो गया है।
तो इसको क्लीन करने के लिए हमें लेना है कॉलगेट। तो यहाँ पे देखिए कॉलगेट ख़त्म हो गया है। तो हम लोग क्या करते हैं, कॉलगेट ख़त्म हो जाता है तो हम लोग फेंक देते हैं। तो हमें क्या करना है, इस तरीके से पीछे से कट कर लेना है। इसमें बहुत कॉलगेट रहता है तो हमें इस तरीके से क्या करना है, ब्रश में लगा लेना है। उसके बाद देखिए ये ब्रश है जो कितने आसानी से इसके अंदर आ गया है। और उसके बाद हम इस तरीके से ब्रश को घुमाएंगे तो ये देखिए जितना भी इसमें गंदगी है वो क्या होंगे, बहुत आसानी से निकल जाएगा। और हमें ब्रश में पानी नहीं लगाना है, सिर्फ ब्रश को सिर्फ गीला करके और इस तरीके से हमें साफ़ करना है। कॉलगेट है जो बहुत अच्छे से ये क्या करता है, ये क्लीन कर देता है। तो यहाँ पर देखिए हम अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। उसके बाद हमें लेना है गीला कपड़ा। पानी से बिल्कुल साफ़ मत करिएगा, कपड़े को गीला करके और इस तरीके से क्या कीजिए, पोंछ लीजिएगा, क्योंकि हम पानी से अगर साफ़ करेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक का सामान है ये ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मेरा मिक्सी है जो साफ़ हो गया है। हम इसका जो वायर है हमें ऐसे नहीं छोड़ना, हमें क्या करना है, इसको वायर को हमें इस तरीके से पहले हमें सीधा कर लेंगे और उसके बाद हमें लेना है एक क्लॉथ पिन और हमें लेना है यहाँ पर देखिए डबल साइडेड टेप लिए हैं। अब हमें क्या करना है, डबल साइडेड टेप को थोड़ा सा हमें कट कर लेना है और उसके बाद हम क्लॉथ पिन के ऊपर हम इस तरीके से लगा देना है और उसके बाद हमें इस तरीके से मिक्सी में हम इस तरीके से चिपका देंगे और उसके बाद हम इसका वायर को क्या करेंगे, इस तरीके से हमें मोड़ लेना है। और यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम इसके अंदर डालकर इस तरीके से मोड़ लिया। उसके बाद ये साइड में जो बच गया हम क्या करेंगे, इस तरीके से यहाँ पर इसको इस तरीके से फंसा देंगे। तो देखिए तार है जो ये बिल्कुल अच्छे से सेफ हो गया। तो आप जब भी मिक्सी को रखें तो इस तरीके से रखिएगा। मेरा अगला tips यहाँ पर बेडशीट को लेकर है। तो देखिए जब भी हम बेडशीट बिछाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से बेडशीट को बिछा देते हैं। लेकिन जिस घर में बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, बेड पे उछलते कूदते हैं, इसके वजह से क्या होते हैं, बेडशीट है जो मुड़ जाते हैं। तो हमें क्या करना है, बेडशीट को इस तरीके से नहीं बिछाना है। हमें क्या करना है, इस तरीके से बिछा कर उसके बाद हमें इस तरीके से बिल्कुल नहीं छोड़ना है। हमें क्या करना है, इसका जो कॉर्नर है ये साइड वाला हमें इस तरीके से ले लेना है बेडशीट का और हमें यहाँ पर एक इस तरीके से गांठ लगा देना है। तो हमें चारों कोने के साइड में इस तरीके से बेडशीट में हमें क्या करना है, गांठ लगा देना है। उसके बाद हमें इस तरीके से क्या करना है, इस गद्दे के अंदर इस तरीके से हमें दबा कर और इस तरीके से इसके अंदर डाल देंगे। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से सेट हो गया है। उसके बाद हमें चारों तरफ से इस तरीके से बेडशीट को दबा देना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम बेडशीट को सेट कर दिए हैं। उसके बाद ये देखिए कितने अच्छे से बेडशीट है जो ये सेट हो गया है। अब इसमें जितने मर्जी उतने बच्चे उछल कूद करेंगे तब भी ये बेडशीट है जो बिल्कुल नहीं मुड़ेगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, काफ़ी पसंद आएगा। मेरा अगला tips यहाँ पर सिंक को लेकर है। तो देखिए, जब भी हम रात में बर्तन धोते हैं उसके बाद हम इस तरीके से सिंक को छोड़ देते हैं, लेकिन रात में कई तरह के कीड़े आते हैं, कॉकरोच आते हैं खाना के वजह से। तो हमें क्या करना है, इस तरीके से लेना है एक प्याज, प्याज को कट कर लेना है और इस तरीके से हमें सिंक में लगा देना है, इसको चारों तरफ लगा देना है। देखिए, प्याज का जो गंध होता है काफ़ी तेज़ होता है, इसके वजह से क्या होता है, कॉकरोच जो कीड़े मकोड़े आते हैं वो बिल्कुल नहीं आएंगे। और उसके बाद ही प्याज को रख दीजिएगा। आप इसका प्याज को आप दो तीन बार इसे यूज कर सकते हैं, या तो आप क्या कीजिए, हल्का सा इस तरीके से पानी डाल दीजिए। इससे क्या होंगे, जो प्याज जो हमने लगाए हैं वो धुल कर क्या होंगे, पाइप में आ जाएंगे। तो इसके वजह से भी जो कॉकरोच आते हैं वो भी नहीं आएंगे। और या तो आप क्या कर सकते हैं, प्याज के जो छिलके होते हैं मोटे वाले, हमें क्या करना है, इस तरीके से ले लेना है और इस तरीके से हमें क्या करना है, सिंक के अंदर डाल देना है। तो इससे भी है जो कॉकरोच या तो कीड़े मकोड़े आते हैं वो बिल्कुल नहीं आएंगे। और इस तरीके से प्याज को जब डाल के रखिएगा तो इसका जो गंध है वो पूरे किचन में फैल जाएगा। तो इस तरीके से आप ज़रूर रखिएगा, आप लोग को काफ़ी पसंद आएगा। मेरा अगला tips यहाँ पर क्लॉथ पिन को लेकर है। तो यहाँ पर देखिए हम चार क्लॉथ पिन लिए हैं और मैं एक बढ़िया सा इसका एक जुगाड़ बनाने वाली हूँ। तो आप चाहें तो यहाँ पर छः सात भी आप क्लॉथ पिन ले सकते हैं। हमें लेना है डबल साइडेड टेप। तो पहले हम डबल साइडेड टेप ले लेते हैं। थोड़ा सा हमें क्या करना है, डबल साइडेड टेप को थोड़ा सा ज़्यादा लेना है और इस तरीके से हम ले लिए। अब हम इसको क्या करेंगे, दो भागों में इस तरीके से हम काट लेंगे। तो इस तरीके से देखिए हम काट लिए। उसके बाद हमें क्या करना है, क्लॉथ पिन में हमें इस तरीके से नीचे की साइड हमें चिपका देना है। तो आपके पास अगर चौला वाला क्लॉथ पिन है तो आप चौला वाला ही लीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इस तरीके से देखिए हम चारों क्लॉथ पिन में हम इसको चिपका दिए हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, हमारे जो दरवाजे के पीछे होते हैं उसमें हमें इस तरीके से चिपका देना है। तो यहाँ पर देखिए हम चारों क्लॉथ पिन को चिपका दिए हैं, थोड़ा सा दूर दूर में इस तरीके से चिपका देना है। अब हमारे पास देखिए बहुत सारे जूते चप्पल होते हैं तो रखने का जगह नहीं होता है, तो आप क्या कीजिए, इस तरीके से जूते चप्पल को आप दरवाजे को पीछे रख सकते हैं। देखिए कितने आसानी से आ गया है और ये बिल्कुल नहीं गिरता है, बहुत आसानी से सेट हो जाता है। तो आप इस तरीके से नहीं बहुत सारे बनाकर जूते चप्पल को रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं चार इस तरीके से जूते को रख दिए हैं, कितने अच्छे से आ गए हैं और ये बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा कि हमने इसके पीछे जूते चप्पल रखे हैं। तो आज का मेरा कौन सा tips आप लोग को अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पे पहली बार आएँ तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा।